ठीक है, मैं बोल रहा हूँ Amarjot Singh, आप अपना नाम बताएँ पहले, अपना शुभ नाम क्या है आपका?
जी मेरा नाम रविराज है सर, रविराज पुरकर, पुणे महाराष्ट्र इंडिया से बोल रहा हूँ।
ठीक है, और अ, आपने कुछ डॉक्यूमेंट मेरे को कुछ भेजा है मेरे ख्याल कुछ बात करने के लिए?
हाँ सर, ये एक्मे इंटरनेशनल करके एक Canada immigration के सर्विस प्रोवाइडर है। तो वो अ, नवंबर से मेरे पीछे लगे हुए हैं कि आप ये सस्केटून प्रोसेस चल रहा है SINP, तो इस इसके थ्रू आपका जॉब ऑफर मिल सकता है आपको, सीवी सिलेक्शन बेस है। तो उन्होंने ये डिटेल मुझे भेजा है, तो ये सही है या गलत है सर? आप बस रिव्यू करके मुझे बता दीजिएगा।
सर ये तो बड़ा ही आपने सवाल पूछा कि ये सही है गलत है, ये कहना बहुत मुश्किल है कि क्या सही है गलत। मैं डॉक्यूमेंट से पहले मैं ये जानना चाहता हूँ कि ये कंपनी कौन है, ये कहाँ की कंपनी है और ये कोई Canada के कोई वकील हैं या कौन है ये लोग?
नहीं, ये एक्मे इंटरनेशनल ये है कि ये Immigration कंसल्टेंट है बॉम्बे के।
तो पहले यहीं पर बात थोड़ा सा शुरू हो गया कि अगर वो Immigration कंसल्टेंट है, उनके पास लाइसेंस तो है नहीं शायद इनका Canada का, तो फिर आपको ये जॉब वगैरह कैसे दे रहे हैं? जो ये SINP की बात कर रहे हैं कि वर्क परमिट आपको देंगे एज अ कौन सी कैटेगरी में जॉब देंगे आपको?
सर मैं machinist हूँ, तो मुझे बारह साल का एक्सपीरियंस है इंडिया का, और अभी मैं सऊदी अरेबिया में वर्किंग में हूँ। दो साल का कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ है यहाँ पे।
आपको जॉब किस चीज़ का देंगे? सर सर जी मैंने आपसे सवाल ये पूछा, आपको नौ, नौकरी किस चीज़ की देंगे?
और मेरे ही प्रोफेशन का, मेरे ही प्रोफेशन का machinist.
आपको मर्सिडीज की जॉब देंगे आपको Canada में?
Machinist machinist जो machinist करके होता है ना, इंजीनियरिंग कैटेगरी में।
machinist, अच्छा कहाँ पर कहाँ पर जॉब देंगे, किधर पर जॉब देंगे?
हाँ, ये सेस्केटून का प्रोग्राम के थ्रू देंगे और आ, छः से आठ महीने का प्रोसेस चलेगा ऐसा मुझे बोला है। और आपको आ, कुछ लॉगिन आईडी पासवर्ड भी मिलेगा, आप उसे चेक भी कर सकते हैं, ऐसा मुझे बोला गया है इन, इन्होंने।
सर जी बात यह है कि इसमें कई लोचा नजर आ रहा है इसमें कि ये जॉब किस चीज़ की है ये नहीं पता। जॉब जॉब का ऑफर लेटर है?
नहीं, बस ये अ, मुझे अ, उन्होंने प्रोसेस स्टार्ट करने के लिए पीडीएफ भेजा था कि ये हमारी प्रोसेस है, इसके थ्रू आप जा सकते हैं। आपका पहले सीवी देंगे, फिर हम लोग उसका रिव्यू करेंगे, बाद में उसको SINP प्रोग्राम के अंदर डालेंगे। तो मुझे डाउट इस तरह से लग रहा है कि वो बोल रहे कि आपको बिना आईएलटीएस के सीवी सिलेक्शन में हम लोग जा सकते हैं, आपका कर सकते हैं।
सर जी ये तो दाल में काला नहीं, ये तो पूरी दाल काली लग रही है, धोखा लग रहा है हमें। पहली बात SINP के लिए जॉब ऑफर जो वो आपको दे रहे हैं, देंगे, जिसके जिसके लिए वो आपसे पैसे मांग रहे हैं, उस जॉब के बारे में कुछ मालूम नहीं है। वो जॉब कौन देगा, वो कंपनी का नाम क्या है, कंपनी से आपका कोई इंट्रोडक्शन नहीं हुआ, कंपनी ने आपको इंटरव्यू नहीं किया, उसके बगैर ही आपको वो जॉब देने की बात कर रहे हैं, तो ये एक बहुत बड़ा एक आ, बहुत बड़ा बहुत बड़ा लोचा है नंबर वन। दूसरा, अभी Canada में तो बेरोज़गारी चल रही है, सारे सारा Canada बेरोज़गार है जैसे कि अदर कंट्रीज आर, और सिर्फ कुछ ही कैटेगरीज में जॉब्स खाली हैं, जैसे डॉक्टर्स है, नर्सेस है, हॉस्पिटल वाले हैं, या ट्रकिंग की जॉब्स हो सकती है, फूड सप्लाई की जॉब हो सकती है। तो machinist की जॉब कहाँ से आ गई और कहाँ से अरेंज करेंगे, ये भी बहुत बड़ा एक शक की बात है। तीसरी बात यह है कि machinist की जॉब होती है ट्रेड जॉब। ट्रेड जॉब का मतलब उसके लिए सैस्केचुअन का आपको एक रेड सील जर्नीमैन सर्टिफिकेट जिसको कहते हैं वो पास करना पड़ेगा, तभी जाके जॉब मिलेगी। उसके बगैर तो जॉब मिल ही नहीं सकती। और जब तक वो जॉब नहीं मिलेगी, जब तक आपके पास वो लाइसेंस नहीं होगा, तब तक आपके पास जॉब ऑफर कंफर्म नहीं हो सकता। जॉब ऑफर कंफर्म नहीं होगा तो SINP की फाइल लग नहीं सकती। इस करके ये सारा मा, सारा मामला गोलमाल ही है।
ओके।
और अगर वो कह रहे हैं कि आपको कुछ करेंगे तो मैं तो लग रहा कि कि आकाश में कोई करिश्मा हो जाए, बिजली कड़क जाएगी तब कोई जॉब आएगी, वैसे जॉब आने वाली नहीं है। सबसे पहली बात तो ये है कि वो जो पैसे चार्ज कर रहे हैं आपसे या जो भी आपको डीलिंग कर रहे हैं उसके लिए उनके पास लाइसेंस ही नहीं है। अगर खुदा ना खास्ता कोई कंप्लेन हो गई, कंप्लेन करेंगे अगर आपको, अगर आपके पैसे डूब गए तो कहाँ पर उनके पीछे भागते फिरेंगे। अभी तो सब कुछ वैसे ही बंद है। तो इस करके ये सारा जो मामला मेरे को ये सब आ, आ, सही लग नहीं रहा है। और मेरा मेरा ओपिनियन है कि ये सब इस सब में से कुछ निकलने वाला नहीं है। अगर मैं आपकी जगह क्लाइंट हूँ तो मैं उनसे सिर्फ एक ही सवाल पूछूं कि भाई साहब आपने पिछले एक साल के अंदर आपने कितने लोग ऐसे SINP करा के भेजे हैं, इसका उन्होंने कोई जवाब दिया?
तो वो बोल रहे कि सर ये अभी स्टार्ट हुआ है प्रोसेस सेस्केटून का।
तो मतलब आप आप पहले पहले शिकार हैं आप उनके।
हाँ, मैं वो मुझे बताया नहीं, बस वो इतना बोल रहे कि अभी स्टार्ट हुआ है प्रोसेस और आपको आप भी किसको दिखाना है सारे डॉक्यूमेंट पूरे लीगली आप दिखा सकते हो।
हम्म या, या इसका मतलब कि आप पहले क्लाइंट हो, पहले एक एक्सपेरिमेंट हो, पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा। तो मेरे को तो कुछ जमा नहीं, बाकी आपकी मर्जी है जो आपको करना है करें। आ, मेरे को कुछ जम नहीं रहा है। कितने पैसे कितने पैसे ले रहे हैं आपसे वो टोटल उसकी पैकेज क्या है?
नहीं, इसीलिए तो सर, सर उसमें सारे मेंशन है, प्रोसेस का पूरा वन पॉइंट फाइव लाख तो खर्चा बताया उन्होंने, और स्टेप बाय स्टेप लेने वाले हैं, वन टाइम नहीं।
तो डेढ़ लाख में पूरी पीआर मिल जाएगी आपको?
हाँ।
और कितना टाइम लगेगा पीआर मिलने में?
वो बोलते कि आठ से अ, आठ से बारह महीने का टाइम लगेगा। जब हम हमारे पास रजिस्ट्रेशन करोगे उसके बाद आपको जॉब बैंक में आपका रिज्यूम डालेंगे, आपको जॉब ऑफर दिलवाएंगे, फिर आपका प्रोफाइल वो SINP प्रोसेस में डालेंगे। जब वीसा अप्रूवल होगा तो आपको वीएफएस सेंटर में इंटरव्यू के लिए भेजा जाएगा बायोमेट्रिक के लिए, आप वहाँ पे इंटरव्यू दे दो, ऐसा मुझे सब उन्होंने बता दिया है।
इंटरव्यू तो कभी होता नहीं है। इंटरव्यू कभी नहीं होता। वीएफएस वाले इंटरव्यू को लेंगे भाई? वीएफएस वाले को कौन सा इंटरव्यू ऑफिसर बैठे हैं वहाँ पर इंटरव्यू होता है, उन्होंने बायोमेट्रिक लगाना है।
नहीं नहीं, हाँ बायोमेट्रिक के लिए वो वीएफएस का अपॉइंटमेंट देंगे, वहां जाके करना है आपके नियरेस्ट पॉइंट पे, ऐसा उन्होंने बोला है।
नहीं, आपने कहा ना कि आपने कहा ना कि इंटरव्यू लेंगे, इंटरव्यू तो कभी लेते नहीं है वो।
नहीं, इंटरव्यू बाय मिस्टेक चला गया, लेकिन बायोमेट्रिक के लिए बोला है उन्होंने।
इंटरव्यू बाय मिस्टेक बोल दिया आपने। आ, भाई आपकी मर्जी है, मेरे मेरे को तो जम नहीं रहा, मेरे को नहीं जम रहा है, बाकी जो आपको करना है कर सकते हैं।
हाँ सर। नहीं सर, इसीलिए तो हमने आपसे गाइडलाइन के लिए रिक्वेस्ट किया था सर कि ये जो उन्होंने बोल रहे हैं।
मैंने मैं आपको मैं आपको बता चुका हूँ, मैं आपको दो बार बता चुका हूँ भाई, दो बार बोल चुका हूँ, मैं तीसरी बार बोल रहा हूँ, मेरे को जम नहीं रहा।
अच्छा, और मैंने उनसे वेबसाइट पे जो इंक्वायरी किया था तो उनके पास अ, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इन सब के लिए वो पीआर के लिए अ, करने का लाइसेंस दिखा रहे थे वो।
दिखा रहे होंगे, मैं कह नहीं सकता जी, मेरे मेरे पास ऑस्ट्रेलिया की कोई लाइसेंस की इंफॉर्मेशन नॉलेज नहीं है, ना किसी और कंट्री की। मैं आपको सिर्फ Canada के बारे में बात कर सकता हूँ और Canada के लिए मेरे को लगता नहीं कि उनके पास लाइसेंस है।
अच्छा।
अ, और अगर लाइसेंस है तो उनसे कहो कि भैया लाइसेंस का हमें एक फ़ोटोकॉपी दिखा दें या लाइसेंस का नंबर दे दें, जिससे कि हम पहले Canada से चेक करा लें कि आपके लाइसेंस सही भी है कि नहीं है। पहले ये करना बहुत ज़रूरी है।
ओके सर, तो अगर वो ऐसे कॉपी दे देते तो फिर मैं आपको शेयर कर सकता हूँ बाद में, अगर दे देते वो तो।
नहीं नहीं यार, मेरे मेरे को शेयर मत करो यार, मेरे मैं कोई यहाँ पर कोई इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर तो बैठा नहीं हूँ कि मैं हर एक उसको चेक करूंगा। मैंने तो आपने, आपने दो बातें पूछी।
नहीं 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 नहीं, मतलब आप देख के सही गलत बता सकते हैं ना सर।
मैं मैं आपको पहले बता दूं, मैं आपने तो पाँच मिनट मेरे से सवाल पूछे तो मैं आपको बता दिया मेरे को जम नहीं रहा। बाकी मेरे पास ऐसी कोई अथॉरिटी नहीं है कि जितने भी इंडिया के सारे जॉब ऑफर्स आए मेरे पास आके चेक कराएं लोग और सबको मैं बताऊं हाँ ना हाँ ना ऐसे बताऊं, ऐसा मेरे पास कोई ऐसी सर्विस नहीं है। जो जिनका वो लाइसेंस नंबर होगा, जिनका लाइसेंस का नाम होगा, उनसे पूछना कि ये लाइसेंस उनका, जाहिर है कि वो Canada में बैठे होंगे तो उनसे कॉल करके आप डायरेक्टली उनसे राब्ता कर सकते हैं, उनसे पूछ सकते हैं, क्योंकि हो सकता है कि लाइसेंस नंबर किसी और का हो, ये कंपनी कुछ और हो और you know बीच में कोई और एजेंट वगैरह बैठे हों, तो आपको बात उनसे करनी चाहिए जिनका जिनके नाम पर लाइसेंस है, उनसे ही डायरेक्टली आप कॉल कर सकते हैं।
Okay sir.
बा, बाकी मेरे को लगता मेरे को लगता नहीं है कि लाइसेंस नंबर कुछ निकलना है वहाँ से, मेरे को उम्मीद नहीं है कि लाइसेंस नंबर कोई आएगा।
Okay sir. Okay sir.
हम्म।
और कोई बात?
जी नहीं सर, बस वही मुझे आपसे गाइडलाइन चाहिए था कि जो उन्होंने मुझे भेजा है वो सही है या गलत है, तो आपने मुझे समझा दिया ठीक तरीके से।
या ठीक है ठीक है ठीक है। Thank you thank you very much thank you take care
Okay sir, thank you so much sir.
bye.
Okay sir, have a good day.